नमस्कार साथियों, तो चलिए आज के दैनिक जागरण में क्या खास खबरें हैं उन्हें हम लोग एक एक करके देख लेते हैं। और याद रखिए, दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण है तो इसमें आप लोगों को महत्वपूर्ण खबरें ही देखने को मिलती हैं। और आजकल आप लोग देख रहे हैं कि सीबीआई और ईडी काफ़ी चर्चा में बने हुए हैं और इन दोनों के बारे में आप लोग जरूर याद रखिएगा। और इस तरह की जो भी राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियां संस्थान होती हैं उनके बारे में भी एक सामान्य जानकारी अपने पास हर हाल में रखा करिएगा, क्योंकि आपके एग्जाम में हर साल इस तरह की संस्थाओं से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और इसीलिए कहता हूं कि आप लोग अपनी परीक्षाओं के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लिया करिएगा, तो आप लोगों की समझ में आ जाएगा कि कहां से किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। अगर हम लोग सीबीआई की बात करें तो सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की बात हो रही है और आप सभी को मालूम होना चाहिए कि 1 अप्रैल उन्नीस सौ तिरसठ में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में आपको हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। वहीं अगर आप लोग ईडी की बात करें, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की बात हो रही है, प्रवर्तन निदेशालय के नाम से जिसे आप लोग जानते हैं, और इसकी स्थापना 1 मई उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में आप लोगों को देखने को मिलेगा। आप, आप लोगों में से बहुत सारे लोगों के सवाल भी आते हैं, क्या इनका दुरुपयोग होता है? तो देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं होनी चाहिए। जब कांग्रेस सत्ता में थी केंद्र में, तब भी उसके द्वारा भी इसका दुरुपयोग होता था, और आज बीजेपी है उसके भी द्वारा दुरुपयोग होता है। और जो भी सरकार, जो भी पार्टी सत्ता में आएगी वो दुरुपयोग करती ही है। लेकिन, लेकिन याद रखिएगा कि आप हर मामले का दुरुपयोग कह दें कि हर मामले की जांच दुरुपयोग होकर हो रही है, तो ये कहना भी गलत है। लेकिन अधिकतर मामले आप देखते हैं कि राजनीति से प्रेरित रहते हैं। और आप सभी जानते हैं कि जब फाइनल अदालत, अदालत आपका निर्णय देती है तो आप देखते होंगे कि 90% केस फर्जी पाए जाते हैं ईडी और सीबीआई के। तो चलने दीजिए, केस चलने दीजिए। अगर आप लोग सपोर्टर हैं किसी नेता के, उस पर अगर इस तरह की रेड डल रही है तो अदालत फैसला करेगी। जमीन के बदले नौकरी घोटाले में 600 करोड़ की मनी लॉन्ड्रिंग के सबूत मिले हैं, ईडी कह रही है। महज 4 लाख में खरीदा गया था न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी वाला 150 करोड़ रुपए का मकान। ये आप देखिए, लालू प्रसाद यादव है ना, जो बिहार की राजनीति में एक कद्दावर नेता माने जाते हैं, तेजस्वी यादव उन्हीं के बेटे हैं। और एक समय आप देखिए केंद्र में भी एक मजबूत नेता थे, और जब वो रेल मंत्री थे ना, उसी समय की ये सब बातें हो रही हैं कि नौकरी देन दी उन्होंने, उन्हें बदले में कुछ जमीन दी गई और कुछ इस तरह के उपहार दिए गए हैं। और जांच एजेंसी ने छापे में बड़ी संख्या में बेनामी संपत्तियों के दस्तावेज मिलने का किया है दावा, और 350 करोड़ की अचल संपत्ति के अपराध से बनाई संपत्तियां। और सीबीआई के सामने दूसरी बार हाजिर नहीं हुए तेजस्वी यादव। और आप लोगों को बता दूं कि देखिए, मनी लॉन्ड्रिंग कहने का मतलब होता है गैर कानूनी तरीके से आय करना, ठीक है, जिसका आपके पास कोई ब्यौरा ही ना हो।
दिल्ली आबकारी नीति घोटाले में तेलंगाना के सीएम की बेटी कविता ने 9 से 9 घंटे पूछताछ हुई है और ईडी के सवालों के जवाब देने से बचती रही है बी वी आर एस में की एमएलसी। और मनी लॉन्ड्रिंग मामले में पूछताछ के लिए 16 मार्च को फिर किया गया तलब है। और आप देखिए कि बहुत सारे नेताओं पर आप देखते हैं कार्रवाई हो रही है, लेकिन आप लोग कहते हैं कि बीजेपी में जो शामिल हो जाता है उन पर कार्रवाई नहीं होती है। जैसे आप देखते हैं उदाहरण आप लोग किसका, हेमंत बिस्वा शर्मा जो चीफ मिनिस्टर हैं असम के, या फिर आप देखिए कि महाराष्ट्र के एकनाथ शिंदे, इन पर भी कई तरह के आरोप लगे थे, पहले जांच भी होती थी, लेकिन इन्होंने बीजेपी ज्वाइन की और सब कुछ खत्म हो गया। तो ये सब चलता रहता है, इस पर ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है। तेलंगाना ये है, हैदराबाद इसकी राजधानी है, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, कर्नाटक से इसकी सीमा लगती है। ये आंध्र प्रदेश से अलग करके बनाया गया था 2 जून 2014 में। और आप देखेंगे यहाँ के राज्यपाल की बात करें तो तमिल तमिल साई सुंदरराजन यहाँ की राज्यपाल है, मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव हैं। विधानसभा में 119 सीटें हैं, विधान परिषद में 40 सीटें हैं, राज्यसभा में 7 सीटें हैं, लोकसभा में 17 सीटें हैं। और आप देखेंगे एक लाख बारह हजार सतहत्तर वर्ग किलोमीटर में आपका तेलंगाना फैला हुआ है। मनीष सिसोदिया जो दिल्ली के उप मुख्यमंत्री थे वो आप सभी जानते हैं जेल में है ही। उनके सत्येंद्र जैन आम आदमी पार्टी के जो वो स्वास्थ्य मंत्री थे वो भी जेल में ही है। स्वाति माल मालीवाल ने पिता पर लगाए यौन शोषण के आरोप। दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष अध्यक्ष ने लोगों को बताई अपनी दर्द भरी कहानी। और वायुसेना में कार्यरत थे स्वाति के पिता, कुछ वर्ष पहले हो चुकी है मौत। एक बात और आपको बता दूं, आज के समय में आप देखिए अपने परिवार को छोड़कर किसी पर भी भरोसा नहीं किया जा सकता है। जिस तरह से आप देख रहे हैं कि घटनाएं हो रही हैं, तो अपना ध्यान रखा करिएगा, अपने घर की महिलाओं की, लड़कियों की जिम्मेदारी आपकी है सुरक्षा की, इतना ध्यान रखिएगा, ठीक है। और अमेरिका का सिलिकॉन वैली बैंक हुआ दिवालिया, बढ़ते घाटे की भरपाई को बॉन्ड बेचने की बात से ग्राहकों निवेशकों में मचा हड़कंप। बैंकिंग नियामक ने हाथ में लिया एसवीबी का नियंत्रण। या मस्क में बैंक खरीदने में दिखाई रुचि, ट्विटर के मालिक हैं ना, उन्हीं की बात हो रही है। चलिए, बैंकों की हालत भी वैसे भी खस्ता चल रही है हमारे बैंकों की तो, और आप देखते हैं कि लूटते हैं बिजनेसमैन और वो भाग जाते हैं लेकर। फार्म हाउस में ही हो गई थी सतीश कौशिक की मौत, ये आप देखिए एक्टर थे अभी हाल ही में। माधव कौशिक चुने गए साहित्य अकादमी के अध्यक्ष, हिंदी लेखक और प्रसिद्ध गजलकार हैं माधव कौशिक। और सदन में माइक बंद करने वाली बात सबसे बड़ा झूठ है, उपराष्ट्रपति साहब कह रहे हैं, राहुल गांधी ने अभी जो आरोप लगाया था। और कांग्रेस के नेता है कौन, राहुल गांधी। और कांग्रेस की बात करें तो एक पुराना राजनीतिक दल है। 28 दिसंबर 1885 में इसकी स्थापना हुई थी। और आप सभी को मालूम होगा कि पहले अध्यक्ष इसके व्योमेश चंद्र बनर्जी थे, डब्ल्यू सी बनर्जी। और आपको मालूम होना चाहिए कि डब्ल्यू ए ओ ह्यूम इसके कौन थे, संस्थापक थे। और देखिए उपराष्ट्रपति की बात करें तो आप सभी को मालूम होगा कि संवैधानिक संस्था है, संवैधानिक पद है एक तरह से, और इसका भी चुनाव होता है। और इसमें जो लोकसभा और राज्यसभा के जो सदस्य रहते हैं उन्हीं चु-, वही चुनाव करते हैं इसका, किसका, राष्ट्र उपराष्ट्रपति का। और राष्ट्रपति भी आप देखते हैं एक संवैधानिक पद है, और राष्ट्रपति का चुनाव आप देखते हैं कि विधानसभा, राज्यसभा, लोकसभा के निर्वाचित सदस्य रहते हैं। इनके इन पदों के बारे में जरूर आप लोग याद रखा करिएगा। पहले भी मैंने बोला है, फिर से बोल रहा हूं, क्योंकि इनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। संविधान के भाग पांच को अगर आप लोग देखें ना और अनुच्छेद बावन को देखें तो भारत के राष्ट्रपति की बात की गई है, और अनुच्छेद अगर तिरसठ को आप लोग देखें तो भारत के उपराष्ट्रपति की बात की गई है। धर्मस्थलों पर हमले बर्दाश्त नहीं करेगा ऑस्ट्रेलिया, ये वहां के प्रधानमंत्री साहब कह रहे हैं। यूएन में कश्मीर को मुख्य मुद्दा बनाने में रह, रहे नाकाम, पाकिस्तान कह रहा है। और आप लोगों को एक और बात मालूम होना चाहिए, पाकिस्तान में देखिए खाने के लिए नहीं है, फिर भी आप देखिए वो किस तरह के मुद्दे उठा रहा है लोगों, अपने देश के लोगों का ध्यान बटाने के लिए। यूएन की बात करें तो संयुक्त राष्ट्र की बात हो रही है, यूनाइटेड नेशंस की बात कर रहा हूँ। 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी और न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। घाटी में नशीले पदार्थों की तस्करी रोकने को एलओसी पर बनी 26 चौ-, पुलिस चौकियां। देखिए एलओसी यानी कि आप नियंत्रण रेखा देखते हैं ना, जो आप देखते हैं कि पाकिस्तान कब्जा किए हुए है हमारा हिस्सा, उसके बीच और हमारे बीच जो सीमा रेखा है उसी को आप लोग एलओसी कहते हैं। और जो आप देखते हैं चाइना कब्जा किए हुए है, वो सीमा आप देखते हैं कि जो सीमा बनती है ना बीच में, उसे आप लोग एलएसी कहते हैं। ठीक है। H three N two virus के बढ़ते केसों के चलते निगरानी बढ़ाए राज्य, स्वास्थ्य मंत्रालय ने जारी किया गाइडलाइन का पालन करने को कहा है। दवाओं और मेडिकल ऑक्सीजन की उपलब्धता और टीकाकरण सुनिश्चित हो। केंद्र ने कुछ राज्यों में बढ़ते कोविड नाइन्टीन केसों पर भी चिंता जताई है। और आमतौर पर आप देखते हैं सुअरों से मनुष्य में फैलता है H three N two virus. America के रोग नियंत्रण रोग एवं रोकथाम केंद्र के अनुसार एच थ्री एन टू एक ऐसा इन्फ्लुएंजा वायरस है जो आमतौर पर सूअरों से मनुष्यों में फैलता है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार 2 जनवरी से 5 मार्च तक देश में एच थ्री एन के चार सौ इक्यावन मामले सामने आए और मंत्रालय ने वह स्थिति पर करीबी नजर रखे हुए है और माह के अंत से मामले घटने की उम्मीद है। उधर आईडीएसपी और I H I P आप देखें पर उपलब्ध नवीनतम आंकड़ों के अनुसार राज्यों के द्वारा 9 मार्च तक N H three N two सहित इन्फ्लुएंजा के अलग अलग सब वेरिएंट में कुल तीन हज़ार अड़तीस मामलों की पुष्टि की गई है। तो आप लोग सावधानी जरूर बरतें और विशेषज्ञों का कहना है कि एच थ्री एन टू से घबराने की जरूरत नहीं है। हाँ, सावधानी जरूर है, मास्क पहने रहें, नियमित अंतराल पर हाथ धोएं, संक्रमित व्यक्ति से दूर ही रहें। और एक, एक बात आपको और बता दूं, देखिए कि इससे कर्नाटक हरियाणा में मौत भी हो चुकी है। और देखिए मास्क लगाए रहिए, मास्क लगाने में क्या प्रॉब्लम है? आप देख रहे हैं कि कितनी वायु प्रदूषित हो चुकी है, सुरक्षित करेगा। हाँ, चश्मा भी लगाना चाहिए आप लोगों को, कोई भी एक नॉर्मल लगाते रहिए, क्योंकि आजकल आप देख रहे हैं धूल आंखों में भी जाती है, रोशनी भी कम होती है। जब भी बाहर जा रहे हैं इनका उपयोग किया करिएगा। ये आप देखेंगे खबरें राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली से जुड़ी हुई है और सब वही चल रहा है। आप देखते हैं कि किसका, मनीष सिसोदिया, आम आदमी पार्टी, एफओ। और आप देखते हैं कि प्रगति मैदान में अंतर्राष्ट्रीय आहार मेला होगा चौदह से दिल्ली में। एलजी ने मुख्यमंत्री से पूछा दिल्ली में किस तरह की पा, पानी की हो रही है आपूर्ति। ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि बाकी राज्यों का मुख्यमंत्री जितना ताकतवर होता है ना, उतना दिल्ली का मुख्यमंत्री नहीं होता है। इसीलिए आप देखते हैं ये मामला कोर्ट में भी पेंडिंग में पड़ा हुआ है। यहाँ आप देखते हैं कि राज्यपाल शक्तिशाली दिखाई देता है उपराज्यपाल, इसलिए दोनों में टकराव देखने को मिलता रहता है। सभी वार्डों में वायु प्रदूषण के कारकों का होगा सर्वे। ये आप देखें बाटला हाउस मुठभेड़ दोषी की मौत के बाद हाई कोर्ट ने कार्रवाई बंद की है। ये बस 2008 के बाटला हाउस मुठभेड़ की बात हो रही है, ठीक है। छोटे कारोबारियों और कारीगरों को तकनीकी व बाजार देगी सरकार, मोदी साहब कह रहे हैं। पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान विषय पर पोस्ट बजट वेबिनार को किया संबोधित प्रधानमंत्री साहब ने। अभी बजट में आप देखिए घोषणा हुई थी ना, एक फरवरी को बजट पेश किया गया था, उसके एक दिन पहले आपने देखा होगा इकतीस जनवरी को आर्थिक सर्वेक्षण आया हुआ था। ऑस्ट्रेलिया से ईवी के लिए लिथियम की सप्लाई पर आश्वस्त होना चाहता है भारत और व्यापारिक रिश्तों को अलग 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 चरण में ले जाने की तैयारी में, में भारत ऑस्ट्रेलिया। सीका पर वार्ता शुरू, दस सौ अरब डॉलर तक व्यापार को ले जाने का लक्ष्य है। सीका यानी कि आप देखिए कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक कॉरपोरेशन एग्रीमेंट की बात हो रही है। और जब दो देशों के बीच कोई मिल रहा है तो जरूर आप देखते हैं व्यापार के बारे में बात होगी, आप देखते हैं संबंधों के बारे में बात होगी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से भेंट की आप देखिए प्रधानमंत्री साहब। और आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि ये देश की पहली आदिवासी राष्ट्रपति है, उड़ीसा राज्य से संबंध रखने वाली पहली राष्ट्रपति है और दूसरी महिला राष्ट्रपति है। ऑस्ट्रेलियाई नौसेना को मेड इन इंडिया ड्रोन देगी भारतीय कंपनियां।
और जापान के डिजिटल मंत्री से आप देखिए मिले हमारे अश्विनी वैष्णव साहब। ईडी की विशेष लोक अभियोजक का इस्तीफा, ईडी के 80 साल से अधिक उम्र के मतदाता और दिव्यांग घर से डाल सकेंगे वोट। कर्नाटक विधानसभा चुनाव में मिलेगी घर से मतदान की सुविधा। निर्वाचन आयोग ने कहा पूरी प्रक्रिया में गोपनीयता बरती जाएगी। ये अच्छी पहल है, आप लोगों को मालूम होना चाहिए, क्योंकि आप देखिए बहुत सारे लोग घर से ही नहीं पहुंच पाते हैं, तो उनके लिए सुविधा ये अच्छी रहेगी। अभी आप देखिए कर्नाटक में क्या है, चुनाव होना है आपके। और कर्नाटक अगर आप लोग जाएं ना तो ये है कर्नाटक, बेंगलोर इसकी राजधानी, इसकी सीमा गोवा हो, महाराष्ट्र हो, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल से लगती है। और 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। और अभी वर्तमान में आप देखेंगे कि यहाँ के राज्यपाल थावरचंद गहलोत हैं, बसवराज बोम्मई यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। विधानसभा में 224 सीटें हैं, विधान परिषद में 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 12 सीटें हैं, लोकसभा में लोकसभा में 28 सीटें हैं। और इसका क्षेत्रफल आप देखें तो एक लाख इक्यानवे हज़ार सात सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की बात करें तो भारतीय निर्वाचन आयोग की बात हो रही है। और आप सभी जानते हैं कि ये भी संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 को पढ़ेंगे आप लोग तो चुनाव आयोग की स्थापना की बात की गई है। और 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। पहले मुख्य चुनाव आयुक्त तो हमारे सुकुमार सेन थे, ये भी याद रखिएगा। और जो विधानसभा, विधान परिषद, राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, ये सब चुनाव भारतीय निर्वाचन आयोग ही करवाता है, उसी की देखरेख में होता है चुनाव, ठीक है। फिर आप देखेंगे समलैंगिक समलैंगिक शादियों की मांग वाली याचिका पर कल सुनवाई होगी सुप्रीम कोर्ट में। आजकल की इस तरह की, देखिए समाज इसे गलत मानता है, लेकिन कई लोग कहते हैं कि होनी चाहिए इस तरह की। मोदी सरकार आने के बाद भारत बदल गया है, राष्ट्रपति साहब कह रहे हैं। प्रमोद तिवारी राज्यसभा में कांग्रेस के उपनेता और रजनी पटेल होंगे सचेतक। कोरोना के दौरान झूठी सूचनाओं से गई हजारों लोगों की जांच जान, आप देखिए। और इस तरह की आजकल आप देख रहे हैं कि झूठी खबरें बड़ी तेजी से आग की तरह फैलती हैं, तो ध्यान रखा करिएगा। अभी आप देखिए बिहार के मजदूरों की बात हुई तमिलनाडु में, और आप देखते हैं कि किसी की आपसी लड़ाई हुई होगी, उसे ही को क्या बना दिया, बिहारी के मजदूरों को मारा जा रहा है। पर आप देखिए कितना बवाल हुआ, कई लोगों पर एफआईआर भी हुई। सीबीआई के बाद ईडी, वे चाहते हैं कि देश में अब वन नेशन वन एजेंसी हो। चलिए ये भी देखते, कार्टून भी इस तरह के कई एग्जाम में पूछ लेते हैं, उस पर आपकी सोच पूछता है, आपकी राय पूछता है, तो सोचा करिएगा, उसके बारे में लिखा करिएगा कुछ पॉइंट। ये आप देखते हैं कि अब की बार आलू बदलेगा सरकार, अखिलेश यादव कह रहे हैं, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। और आप देखिए उत्तर प्रदेश में इनकी कद, उत्तर प्रदेश में विपक्ष के नेता भी हैं। उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो लखनऊ इसकी राजधानी, अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। राज्यों में बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, आठ राज्यों से लगती है और एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से लगती है। विधानसभा में 403 सीटें हैं। विधान परिषद में आप देखेंगे कि आपकी 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें आपको देखने को मिलेंगी। योगी आदित्यनाथ यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। बिहार में गठबंधन बदलने की चर्चा पर नीतीश ने कहा ऐसी कोई बात नहीं है, क्योंकि आप देखते हैं कि क्या है, नीतीश कुमार कभी इसे छोड़ देते हैं, कभी उसे छोड़ देते हैं, इसलिए चर्चाएँ होती रहती हैं। विपक्षी दलों का गठजोड़ महाठगबंधन है, अनुराग ठाकुर कह रहे हैं। कपिल सिब्बल ने इंसाफ के मंच पर विपक्षी नेताओं को एकजुट होने आने का दिया है न्योता। इनके द्वारा एक कानून मंत्री हैं पूर्व, और संवैधानिक संस्थाओं को लेकर सत्ता एक इन्हों के द्वारा एक लड़ाई लड़ी जा रही इंसाफ की, उसी की बात हो रही है। आज़ादी के बाद जनजाति विकास के लिए नीतियां बनी, क्रियान्वयन नहीं हुआ। भाजपा की अनुसूचित जनजाति मोर्चा के प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक में ये बातें हुई हैं। बिना चर्चा के ही गिलोटिन के जरिए पास कराया इक्यावन विभागों का बजट। ये विधानसभा कहाँ की बात हो रही है? कोलकाता की बात हो रही है। कहाँ की? गिलोटिन होता क्या है ये गिलोटिन, इसके बारे में जरूर याद रखिएगा। और जो बजट सत्र में सरकार के लिए जादू की छड़ी भी मानी जाती है एक तरह से, ये आप लोग याद रखिएगा। और तो हमारे यहाँ 50 से अधिक मंत्रालय हैं केंद्र में, और बजट में सभी के लिए अनुदान होता है, लेकिन सत्र की सीमित अवधि में सभी पर चर्चा करा पाना संभव नहीं हो पाता है। तो ऐसे में जिन मांगों पर चर्चा नहीं हो पाती है उन्हें बिना चर्चा के ही मतदान कराकर पास कर दिया जाता है। इस प्रक्रिया को आप लोग गिलोटिन कहते हैं। और बजट सत्र में मंत्रालय की अनुदान मांगों को बिना चर्चा पारित कराने की प्रक्रिया को गिलोटिन कहते हैं। वो आप देखते हैं बजट क्योंकि राज्यों में भी आता है तो वहाँ भी इस शब्द का उपयोग कर लेते हैं। और दिल्ली सरकार अच्छा काम कर रही है, अस्थिर करना चाहती है भाजपा। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा किसी भी प्रकार से सत्ता हासिल करना भाजपा का लक्ष्य है और विरोधियों को जेल में भिजवाकर सत्ता पर किसी तरह से काबिज होना चाहती है भाजपा। ये आप सभी को मालूम होना चाहिए कि क्या है, मध्य प्रदेश में भी चुनाव है अगले साल। भोपाल इसकी राजधानी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में से राज्य बनाया गया था। इसकी सीमा उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र से लगती है और छत्तीसगढ़ से भी लगती है। एक नवंबर सन 2000 में मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ राज्य बना था। विधानसभा में 230 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में उनतीस सीटें हैं। शिवराज सिंह चौहान यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं, क्षेत्रफल में दूसरे नंबर पर हैं। सदानंद कदम से ईडी की पूछताछ राजनीतिक कदम है, संजय राउत कह रहे हैं। तृणमूल विधायक ने पुलिस को दी धमकी, कहा भाजपा को बाप मानने की ना करें भूल। बंगाल विधानसभा में शुभेंदु के खिलाफ फिर लाया गया विशेषाधिकार हनन प्रस्ताव। ये आप देखिए विपक्ष के नेता हैं, बीजेपी के नेता हैं यहाँ। राज्य के दर्जे व विधानसभा चुनाव की मांग को लेकर जाएंगे दिल्ली। ये जम्मू कश्मीर में आपका सर्वदलीय प्रतिनिधि मंडल दिल्ली में राष्ट्रीय नेता और चुनाव आयोग से मिलेगा। एक आप लोगों को मालूम होगा कि देखिए तीन सौ सत्तर पैंतीस से हट चुका है जम्मू कश्मीर से, और जम्मू कश्मीर को दो भागों में लद्दाख और जम्मू कश्मीर बांट दिया गया। दोनों केंद्र शासित प्रदेश हैं। बस जम्मू कश्मीर में दिल्ली की तरह विधानसभा देखने को मिलेगी। राजनीति की दिशा दशा बदलने के लिए एकत्रित होंगे 2000 माननीय, और 15 से आप देखें 18 जून तक मुंबई में होगा नेशनल लेजिस्लेटर्स कॉन्फ्रेंस का आयोजन, आप लोगों देखेंगे, ठीक है।
राजस्थान में वीरांगनाओं के समर्थन में भाजपा का प्रदर्शन। और ये आप लोगों को एक और बात बताऊं कि ये प्रदर्शनकारियों का पुलिसकर्मियों के साथ हुआ टकराव और पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष पूनिया के पैर में लगी चोट, पायलट ने की गहलोत सरकार की खिंचाई। ये आप देखिए कांग्रेस में भी यहाँ दो फाड़ देखने को मिल रहा है। और आप देखिए जो पुलवामा की बलिदानियां हैं, बलिदानी है ना, जो जो शहीद हो गए थे, उन्हीं के परिवार आप देखते हैं कि भटक रहा है रोडों पर। आप सोचिए कि हमारे देश के सैनिक जान दे देते हैं आपकी रक्षा करते हुए, बाद में उन्हीं के परिवार की कोई सुरक्षा भी नहीं की जाती है, उनकी कोई बातें भी नहीं मानी जाती है। राजस्थान अगर आप लोग देखें तो यह है राजस्थान, चंडी क्या है, जयपुर इसकी राजधानी है। और अंतर्राष्ट्रीय सीमा आप देखेंगे तो इसकी सीमा पाकिस्तान से लगती है, राज्यों में गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और पंजाब से लगती है। क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य है आपका राजस्थान, तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। कलराज मिश्रा यहाँ के राज्यपाल हैं, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हैं। विधानसभा में 200 सीटें हैं, राज्यसभा में 10 सीटें हैं, लोकसभा में 25 सीटें हैं। अब इस पर आप देखें राजनीति भी विपक्ष का काम ही है वो, तो राजनीति भी खूब कर रही है। जजों को बदनाम करने की नहीं दी जा सकती अनुमति, ले देख लीजिए। महिला जज को भस्मासुर कहने वाला वकील दोषी करार हुआ है, गुवाहाटी की बात है। राहुल के चहेते पूर्व मुख्यमंत्री चन्नी से विजिलेंस विजिलेंस जल्दी करेगी पूछताछ, क्योंकि आप देखिए भ्रष्टाचार के आरोप में ये भी बने हुए हैं। और आपको मालूम होगा पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री भी है। पानीपत में शताब्दी बस योजना को अंतिम रूप देगा संघ। और संघ की बात होती है तो आरएसएस की बात होती है, और आरएसएस की बात होती है तो हिंदू राष्ट्र की बात करता है, हिंदुत्व की बात करता है। और इसका हेडक्वार्टर आप देखेंगे नागपुर में देखने को मिलेगा राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का। और 27 सितंबर 1925 में इसकी स्थापना हुई थी। केशव बलिराम हेडगेवार इसके फाउंडर थे। ईडी हमें ही नहीं आपको भी तंग कर रही है, कभी राष्ट्रपति के पास भी हो हो आइए। बजट पर बोलते हुए भाजपा के मुख्यमंत्री ने कांग्रेस और भाजपा पर किया हमला। ये पंजाब के फार्म हाउस में हो गई थी सती कौशिक की मौत, आप देखें। उमेश पाल की हत्या के लिए लखनऊ के बिल्डर ने किया था फाइनेंस। ये आप लोग देखिए अभी अतीक अहमद, एक समय आप सभी जानते हैं कि बड़ा कद्दावर बाहुबली हुआ करता था, अब तो आप देखिए पूरी तरह से मिटने के कगार पर है। हिंदू राष्ट्र की आवाज़ उठाने वालों के खिलाफ खालिस्तान जैसी कार्रवाई हो तो के राजा कह रहे हैं, तो के राजा कह रहे हैं। लेकिन आप लोग अगर संविधान को पढ़े होंगे ना तो एक मामले में आप देखिए कोई भी राष्ट्र धर्म के आधार पर बनाना है हमारे भारत को, चाहे कोई मुस्लिम राष्ट्र बनाने की हो, चाहे सिख राष्ट्र बनाने की बात हो, हिंदू राष्ट्र बनाने की बात हो, तो जब संविधान खत्म हो जाएगा तभी ये संभव हो पाएगा। ये बात आप लोग भी जान लीजिए। उसके पहले संविधान जब तक है ये कभी भी कोई धर्म के आधार पर राष्ट्र नहीं बनने वाला है। और मुझे लगता है कि बनना भी नहीं चाहिए, क्योंकि आप देखिए हमारे यहाँ इसी में हम लोग खुश हैं, क्योंकि जो धर्म के आधार पर देश बने हुए हैं वो आप देखिए भीख मांगते पर रहे हैं। ठीक है, तो ये बात यहाँ हर हिंदू, मुस्लिम, सिख, जैन, ईसाई, बौद्ध विभिन्न भाषाएँ बोलने वाले, संप्रदाय वाले, आप देखिए जातियों में बटे हुए हैं सब, लेकिन एक संविधान के नीचे खड़े हुए हैं, कोई अलग होने की बात नहीं कर पाता है। यौन शोषण के साथ डिंडोरी के स्कूल में हो रहा था मतांतरण, ये मध्य प्रदेश की बात है। बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने रिकॉर्ड एडीएम कार्यालय में जमा कराए। ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि देखिए धर्मांतरण की बात होती है, धर्म परिवर्तन की बात होती है, ठीक है। तो इसके बारे में जरूर एक सामान्य जानकारी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और बाल संरक्षण आयोग की अगर हम लोग बात करें, national commission for protection of child right की बात हो रही है, 2007 में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में आपको हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और देखिए संविधान के भाग तीन को पढ़ेंगे आप लोग, मौलिक अधिकार, इसमें आर्टिकल 25 को पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि धर्म परिवर्तन करना कोई कानूनी अपराध नहीं है, लेकिन वो लालच में नहीं होना चाहिए, धोखे से नहीं होना चाहिए, जबरदस्ती नहीं होना चाहिए, समझ रहे हैं आप लोग। बाकी आप देखते हैं हमारे पहले कानून मंत्री भीमराव अंबेडकर साहब ने धर्म परिवर्तन किया ही था, बौद्ध धर्म बनाया था। हर साल लाखों लोग आप देखते हैं कि धर्म परिवर्तन कर लेते हैं। पत्रकार ओम प्रकाश तिवारी को साने गुरुजी राष्ट्रीय एकता पुरस्कार दिया गया है। माधव कौशिक, कौशिक साहित्य अकादमी के अध्यक्ष निर्वाचित हुए कुमुद, कुमुद शर्मा बनी उपाध्यक्ष, कुमुद शर्मा, ठीक है। अमृतपाल सिंह के करीबियों पर कसा पुलिस का शिकंजा, जम्मू प्रशासन के दो के असला लाइसेंस किए जब्त, अजनाला थाने पर हमला करने वालों की हुई पहचान, केस भी होगा दर्ज। ये आप देखते हैं खालिस्तान समर्थक है, अलगाववादी नेता एक तरह से अमृतपाल सिंह। और देखिए सिख धर्म के लिए वो पाक जो पंजाब है ना, उसे अलग देश बनाने की मांग पहले भी भिंडरावाले ने भी की। और आप देखिए हमारे देश में कितनी अशांति फैली, ऑपरेशन ब्लू स्टार चला, उसके बाद इंदिरा गांधी की हत्या कर दी जाती है, फिर सिख विरोधी दंगे होते हैं हमारे देश में। अनु, अभिनेता अनुपम खेर को विश्व भारती बी में आवंटित किए जाने पर विवाद। बॉलीवुड के मशहूर अभिनेता है ना, इन्हें विश्व भारती विश्वविद्यालय के कार्यक्रम में आमंत्रित किए जाने को लेकर विवाद पैदा हो गया। अनुपम खेर को विश्व भारती की संतावनवीं लेक्चर सीरीज में वक्तव्य देने के लिए आमंत्रित किया गया है। चलिए तो ये भी आप लोग याद रखिए। जयपुर में जब पाँच लोग देंगे पहचान पत्र तभी होगा किसी का अंतिम संस्कार। और ईडी का दावा, अनवर के खिलाफ अंगरक्षक ने दिए पर्याप्त सबूत, मवेशी तस्करी में जुड़ा हुआ है। आप देखते हैं पश्चिम बंगाल भी काफी चर्चा में बना हुआ है। तमिलनाडु प्रकरण के आरोपितों की तलाश में ए ओ यू की टीम दिल्ली रवाना हुई। ये भ्रामक और फर्जी खबरें जो बताई थी ना, उसी की बात हो रही है। 19 मार्च को खुलेगा ट्यूस, ट्यूलिप गार्डन, ये श्रीनगर की बात हो रही है, देख लीजिए, घूम आया करिएगा। खुल, खुले जंगल में छोड़े गए चीता ओवान व आशा, ये कूनो नेशनल पार्क है ना मध्य प्रदेश में, वहीं आप देखते हैं कि खोले गए। ये आप देखते होंगे दक्षिण अफ्रीका नामीबिया से लाए गए थे। सिवनी में एनआई की दबिश, दो संदिग्ध को ले गई टीम। ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए। एनआई की बात करें हम लोग तो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की बात हो रही है और इसकी स्थापना 31 दिसंबर 2008 में हुई थी। नई दिल्ली में आपको हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा।
कभी गरजती थी बंदूकें, अब पर्यटन की धूम। ये आप देखिए छत्तीसगढ़ के राजनंद जिले में की बात हो रही है। यहाँ नक्सलियों की आप लोग से छेकते होंगे ना। देखिए नक्सल, जो नक्सली हैं जो लोग, वो हमारे ही देश के लोग हैं, ये आप लोग याद रखिएगा। बस आप देखते हैं कि ये अलग ही रास्ता अपनाए हुए हैं। और आप लोगों ने सुना भी होगा, नक्सल कम्युनिस्ट क्रांतिकारियों के उस आंदोलन को आ, का अनौपचारिक नाम है जो भारतीय कम्युनिस्ट आंदोलन के फलस्वरूप उत्पन्न हुआ है। और नक्सल शब्द की उत्पत्ति पश्चिम बंगाल के छोटे से गांव नक्सलबाड़ी से हुई, और जहां भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के नेता चारू मजूमदार और कानू सन्याल ने उन्नीस सौ सड़सठ में सत्ता के खिलाफ एक सशक्त आंदोलन की शुरुआत की थी। नक्सलियों के खौफ में भारी सुखद बदलाव की बयार है, विकास की तेज गति से जीवन को मिली शक्ति। और आप देखते हैं कि लोग पढ़े लिखे होंगे और सरकार अगर भरोसे में लेगी तो नक्सल वैसे भी खत्म होता जाएगा। अभी तक ये था कि सरकार वहां पहुंच ही नहीं रही थी, सरकार समझ ही नहीं पा रही थी, समझा नहीं पा रही थी उन्हें। बच्चे बंदूक नहीं कलम थामे, और कहते हैं कि आप देखेंगे अगर आप किसी बच्चे के हाथ में कलम थमाते हैं तो आने वाले वक्त के लिए जेलें कम करते हैं और शिक्षा और स्कूल बढ़ाते हैं। केरल में हाथ काटने के मुख्य आरोपित पर 10 लाख का इनाम, देखिए एनआई ने। बंगाल में नौकरी गंवाने वाले में मंत्री के भाई पार्षद शामिल हैं। और ये जो शिक्षक भर्ती घोटाला हुआ है ना पश्चिम बंगाल में, कोलकाता इसकी राजधानी, उड़ीसा, झारखंड, बिहार, सिक्किम, असम से सीमा लगती है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल, भूटान, बांग्लादेश से लगती है। ममता बनर्जी यहाँ की चीफ मिनिस्टर है, मुख्यमंत्री हैं। गिरफ्तार तृणमूल नेता शांतनु बनर्जी को 13 मार्च तक ईडी हिरासत में रखे हुए। बेंगलोर से लखनऊ जा रहे विमान आपात लैंडिंग की गई, कई बार खराबी आ जाती है। त्रिपुरा में वाम कांग्रेस सांसदों पर हमले के मामले में 3 गिरफ्तार हुए हैं। गुवाहाटी रेलवे स्टेशन पर चाय के स्टॉल का संचालन ट्रांसजेंडर के हाथ में। 2 साल के दौरान गुजरात में चार हजार अंठावन करोड़ रुपए के मादक पदार्थ जब्त हुए हैं। लेकिन आप देखते होंगे बड़ी मात्रा में आप देखते हैं जब्त होते हैं, लेकिन बाद में क्या होता है ये मालूम नहीं चल पाया आज तक। और ये कहाँ से आ रहा है इसकी जांच होनी चाहिए, इसकी भी मांग उठती उठती रहती है। यौन उत्पीड़न करने वाला केरल पुलिस इंस्पेक्टर सेवा से बर्खास्त हुआ है, जिन्हें हम लोग कभी-कभी क्या रक्षक समझते हैं, वही भक्षक हमारे निकल जाते हैं। ये संपादकीय पाठ है, इसे भी देख लिया करिएगा। और ये प्रीलिम्स हो, मुख्य परीक्षा हो, इंटरव्यू हो, हर जगह आपको मदद देता है। और एक बात और याद रखा करिएगा कि इनको हर हाल में आपको पढ़ना चाहिए। जो अन्य न्यूज़पेपर के रहते हैं महत्वपूर्ण एडिटोरियल, उन्हें भी फेसबुक पेज पर डाल देता हूं, तो वहां जाकर आप लोग उसे भी पढ़ लिया करिएगा, देखा करिएगा। अभी राहुल गांधी आप देखते हैं कि बाहर घूम रहे हैं, तो उन्हीं को लेकर विवाद हो रहा है। राहुल गांधी का विचित्र विमर्श, भले ही राहुल गांधी कहें कि भारत जोड़ो यात्रा से उनकी राजनीतिक समझ बढ़ी है, लेकिन ऐसा लगता नहीं है। ये देखिए संजय गुप्त हैं, इनके आप देखते हैं कि अपना विचार है, ठीक है। आप लोग क्या सोचते हैं अपना विचार नीचे रख सकते हैं, आप आज़ाद हैं। राहुल गांधी ने ब्रिटेन की यात्रा के दौरान भारतीय लोकतंत्र को नीचा दिखाने की कोशिश करने करके यही साबित किया है कि उनकी राजनीतिक समझ आज भी वही खड़ी है जहां तक जहां तक तब थी, और जब उन्होंने अपना राजनीतिक सफर शुरू किया था। राहुल गांधी ने कोई पहली बार विदेश विदेश दौरे पर प्रधानमंत्री मोदी उनकी सरकार को नहीं कोसा है। वह यह काम इसके पहले भी कर चुके हैं। उनकी समझ से भारत में लोकतंत्र का क्षरण 2014 में नरेंद्र मोदी की सत्ता में आने से शुरू हुआ था और अब वह खत्म हो चुका है। और स्पष्ट है कि 2014 और फिर 2019 में कांग्रेस की हार के को पचा नहीं पा, पा रहे हैं और कांग्रेस की लोकसभा चुनाव के साथ ही अधिकतम विधानसभा चुनाव में भी हार का सामना तब करना पड़ा जब राहुल गांधी पार्टी के उपाध्यक्ष और अध्यक्ष थे। वह ऐसे व्यवहार कर रहे हैं जैसे उन्हें सत्ता से जबरन बाहर कर दिया गया हो। वह जनादेश के साथ अपनी खामियों की भी अनदेखी कर रहे हैं। भले ही उन्होंने कांग्रेस का अध्यक्ष पद छोड़ दिया हो, लेकिन पार्टी उनके सोच के इर्द गिर्द घूम रही है। 2014 के बाद से ही उनके भाषणों का यह यही स्वर रहता है कि मोदी के सत्ता में आने से देश रसातल रसातल में जा रहा है। कुछ ऐसा ही सोनिया गांधी का भी रहता है। वह भी राहुल गांधी की तरह लोकतंत्र बोलने की आज़ादी का दमन होता देख रही हैं। जब से मल्लिकार्जुन खड़गे कांग्रेस अध्यक्ष बने, उन्होंने उनके भी भाषण सोनिया और राहुल गांधी जैसे हो गए हैं। राहुल गांधी यह शिकायत बार बार कर रहे हैं कि लोकतंत्र की सभी संस्थाओं पर भाजपा और आरएसएस के लोगों का कब्जा हो गया है। वह यह भूल रहे हैं कि जब कांग्रेस सत्ता में थी तब इन संस्थाओं में उनके लोगों का कब्जा होता था। जैसे कांग्रेस ने सत्ता में रहते समय पर अपने लोगों को विभिन्न संस्थाओं में बैठाया, वैसे ही भाजपा कर रही है, तो इसमें गलत क्या है? यह तो राजनीति का चलन है, सभी दल ऐसा ही करते हैं। ब्रिटेन की यात्रा के दौरान राहुल गांधी ने इस पर भी अफसोस प्रकट किया कि भारत में लोकतंत्र खत्म हो जाने हो जाने के बाद भी अमेरिका यूरोप बेपरवाह है। वह यह भी चाह रहे हैं कि अमेरिका यूरोप को भारत में लोकतंत्र बहाल करने के लिए दखल देना चाहिए। यह और कुछ नहीं, देश के आंतरिक मामलों में विदेशी हस्तक्षेप के लिए निमंत्रण है। और इसी कारण यह सवाल उठ रहा है कि क्या उन्होंने सांसद के तौर पर ली गई शपथ का उल्लंघन किया है। जो भी हो, यह ध्यान रख रहे कि आपातकाल के समय किसी विपक्षी दल ने ऐसा नहीं कहा था। भारत में लोकतंत्र की बहाली के लिए अन्य देशों को हस्तक्षेप करना चाहिए। राहुल गांधी ने ब्रिटेन दौरे में यह भी कहा है कि उनके उनके जैसे नेताओं को ना तो शिक्षा संस्थानों में बोलने दिया जाता है और ना ही संसद में। सबसे पहले तो यह निरा झूठ है, यह निरा झूठ है कि उन्हें शिक्षा संस्थाओं में नहीं बोलने दिया जाता है। लगता है कि वह विभिन्न शिक्षा संस्थानों में दिए गए अपने संबोधन को भूल गए हैं। जहाँ तक संसद में बोलने से रोकने की बात है तो इस झूठ को पोल संसद में उनके रिकॉर्ड से खोल खोली जा खोला जा सक जाती है। वह संसद में कोई सवाल नहीं पूछते हैं, किसी महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा का हिस्सा भी मुश्किल से बनते हैं। वह संसद में कितने गंभीर रहते हैं इसका पता इससे चलता है कि एक बार उन्होंने यह दिखाई दिखाने की प्रधानमंत्री को गले लगा लिया था कि वह उनसे नफरत नहीं करते, लेकिन सच यह है कि उनके अधिकतर भाषण मोदी के अंधे विरोध का पर्याय होते हैं। भारत जोड़ो यात्रा के दौरान राहुल गांधी कुल मिलाकर मोदी के विरोध में ही बोलते रहे। इस यात्रा के दौरान वह कोई नया विचार रखने की बजाय यही बातें वही बातें दोहराते रहे जो वह पहले ना जाने कितनी बार कर चुके हैं। उनका यह जुमला बार बार सुनने को मिलता है कि मोदी सरकार चंद उद्योगपतियों के हितों की रक्षा कर रही है।
अंबानी अडानी के नाम को लेकर वह न केवल उद्योगपतियों को कोसते हैं बल्कि मोदी को भी। भले ही राहुल गांधी यह कहें कि भारत जोड़ो यात्रा से उनकी राजनीतिक समझ बढ़ी है और वह भारत को बेहतर तरीके से समझने लगे हैं, लेकिन ऐसा लगता नहीं है। राहुल गांधी कुछ भी कहें, मोदी के नेतृत्व में भारत की साख बढ़ी है। सभी प्रमुख देश से भारत का साथ लेना पसंद कर रहे हैं और भारत का सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्यता का दावा मजबूत हो रहा है। जैसे जैसे भारत अंतर्राष्ट्रीय कद बढ़ाता जा रहा है, वैसे वैसे भारत विरोधी भारत विरोधी शक्तियां भी सक्रिय होती चली जा रही हैं। कुछ समय पहले आई बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री मोदी के साथ भारत को नीचा दिखाने की कोशिश की थी और इस डॉक्यूमेंट्री के बाद अमेरिकी निवेशक जॉर्ज सोरोस का यह बयान आया कि अदानी समूह को लेकर आई हिंडनबर्ग रिपोर्ट भारत के में लोकतंत्र के को स्थापित करने में मदद करेगी। क्या यह महज एक दुर्भाग्य है, दुर्योग है कि सोरोस ने कुछ वैसी ही बातें कही जैसी राहुल गांधी ने की। भारत में जैसे जैसे आम चुनाव निकट आ रहे हैं, वैसे वैसे कुछ पश्चिमी देशों में खालिस्तानियों की हरकतें भी बढ़ती जा रही है। प्रश्न उठता है कि कांग्रेस भारत को नीचा दिखाने वाली विमर्श खड़ा कर क्या हासिल करना चाहती है। कहीं कांग्रेस आने अनजाने जाने अनजाने में उन ताकतों की सहायक तो नहीं बन रही है जो भारत का हित नहीं चाहती हैं। और आखिर राहुल गांधी की ब्रिटेन यात्रा को कौन प्रायोजित कर रहा है? इन सवालों का जवाब जो भी हो, कांग्रेस को यह पता होना चाहिए कि मोदी पर अनावश्यक हमले करने से उसे कोई लाभ नहीं हो रहा है। इसका प्रमाण हाल के तीन राज्यों के चुनाव परिणाम में है। राहुल गांधी ने जो विमर्श विदेश में खड़ा किया उसे यदि भाजपा अपने पक्ष में भुजाने में जुट गई तो इसलिए क्योंकि औसत भारतीय यह पसंद नहीं कर, करेगा कि हमारे नेता विदेश जाकर भारत को नीचा दिखाने का काम करें। और इसमें संदेह है कि राहुल गांधी के ब्रिटेन में दिए गए भाषण से आम कांग्रेसी उत्साहित हुआ हो हुआ होगी होगा। चलिए आप लोग देखिए इनके विचार है, आप क्या सोचते हैं, आप अपनी राय दीजिएगा। न्यूनतम सम्मान की भी गारंटी मिले। लेखक भले समाज में समता लाने के लिए लिखता है, पर खुद लेखकों की कैटेगरी में होने की होने में कोई बुराई नहीं है। ये आयातित तेल में देश में कच्चे तेल के उत्पादन का हिस्सा आप देख लीजिए, आप देखेंगे ये क्या है, ये प्रतिशत में सोलह दशमलव आठ प्रतिशत और 2022 में चौदह दशमलव चौदह दशमलव जीरो प्रतिशत। हम लोग अधिकतम कच्चा तेल आयात करते हैं बाहरी देशों से, हमारे पास उत्पादन ज़्यादा नहीं होता है। ये ध्यान एवं प्रार्थना, ये अच्छा कॉलम लिखा जाता है, इसे भी पढ़ लिया करिएगा। ये जांच एजेंसियों की दावे की जो बात हो रही है, प्रवर्तन निदेशालय हो, सीबीआई हो, तो उन्हीं की बात हो रही है। स्वयं की सतर्कता जरूरी है। मानवीय भूल पर विराम लगाना लगाकर आग लगी की घटनाओं को कम किया जा सकता है। बिजली से चलने वाले उपकरणों के उपयोग में भी सतर्कता जरूरी है। जो आग लग रही है आप देख रहे हैं कि दुनिया भर की, उसी की बात हो रही है। पृथ्वी के बदलते स्वरूप का अध्ययन, पृथ्वी पर करोड़ों वर्षों में किस तरह के से बदलाव हुए, इसको जानने के विज्ञानियों ने एक मॉडल तैयार किया है। और जलवायु परिवर्तन देख रहे हैं, उसी से आप देख रहे हैं विभिन्न बहुत सारी समस्याओं का जन्म भी हो रहा है।
युवाओं में पुस्तकों का आकर्षण कायम। इंटरनेट के विकास के बाद से अवसर में यह अक्सर ये कहा जाता है कि पुस्तक पढ़ने वालों की संख्या निरंतर कम होती जा रही है, परंतु नई दिल्ली में हालिया आयोजित विश्व पुस्तक मेला मेला इस तथ्य को सिरे से नकारता है। वस्तुतः पुस्तकों का महत्व आज भी कायम है, जिसे प्रकाशकों की बढ़ती संख्या पुस्तकों के प्रकाशन में वृद्धि से भी समझा जा सकता है। और वैसे कुछ संबंधित समस्याओं जिनका निराकरण होने से पुस्तक संस्कृतियों को व्यापक प्रोत्साहन मिल सकता है। चलिए ये भी आप लोग जानते रहिए। अमृतकाल और पंच प्रण, ये भी देखते रहा करिएगा। सच्चाई की चाशनी में लिपटी किस्सा गोई, पीयूष मिश्रा ने आत्मकथात्मक उपन्यास में फैक्ट और फैक्शन के बीच झूलते हुए कमाल की किस्साई की है। चलिए देखते रहा करिए। यात्रा के संस्मरणों का कोलाज, एक असाधारण अभिनेता की जीवन की खिड़कियाँ। ये आप लोगों को बता दूं कि देखिए, अगर इस तरह की किताबें पढ़ने की रुचि है तो आप लोग खरीद सकते हैं, पढ़ सकते हैं। सिलिकॉन वैली बैंक संकट से भारतीय स्टार्टअप चिंतित हुआ है और देश के कम से कम 21 स्टार्टअप में इस अमेरिकी बैंक का निवेश था। 2500 से ज़्यादा वेंचर कैपिटल जुड़े एसपी से। और सिलिकॉन वैली का मुख्य रूप से कैलिफोर्निया से अलग बैंक के रूप में जाना जाता था। यह प्रमुख तौर पर अमेरिका के स्टार्टअप्स को पैसा उपलब्ध कराता था और खासतौर पर टेक स्टार्टअप्स में निवेश करता था। स्टार्टअप्स की दुनिया में नरमी के चलते बैंक से पैसे की लगातार निकासी हो रही थी। इस कारण एस वी बी ने वित्तीय उपलब्धता बनाए रखने के लिए 2.3 अरब डॉलर की शेयर बिक्री की घोषणा की थी। और शेयर बिक्री की घोषणा के बाद कई वेंचर कैपिटलिस्ट ने अपने पोर्टफोलियो वाली कंपनियों को अपना पैसा एस भी बी से, से दूसरे बैंकों में हस्तांतरित करने की सलाह दी थी। और इसे गुरुवार को बैंक के शेयरों में बड़ी गिरावट हुई है। ठीक है, और बैंक में आप देखें बयालीस अरब डॉलर निकालने का प्रयास, खरीदार ढूँढने में जुटी एस वी बी आई ए आप देख लीजिएगा। ठीक है, और एस आई पी इसका सच, अगर आप लोग शेयर मार्केट में आप लोग निवेश करते हैं तो ये आप लोगों के लिए रहता है, देखते रहा करिएगा। घरेलू बाजारों पर ज़्यादा असर नहीं सिलिकॉन वैली का। 2008 के वित्तीय संकट के बाद सबसे बड़ी बैंक विफलता है। 2209 अरब डॉलर की संपत्ति एस बी भी बी के पास 2022 के अंत में। सोलहवां सबसे बड़ा बैंक था अमेरिका का सिलिकॉन बैंक। चलिए, और कर्मचारियों को भेजा वीडियो संदेश इसने। बंगाल में बंगाल झारखंड में बने पैंतालीस हजार फर्जी आधार कार्ड देख लीजिए। टेक्सटाइल निर्यात में फिर से बढ़ोतरी शुरू, गोयल साहब कह रहे हैं हमारे। देश में एडेनो वायरस के अड़तीस फीसदी मामले बंगाल में देखने को मिल रहे हैं। और दस हजार फीट की ऊंचाई पर सिस्सू में स्नो मैराथन आज होगी मनाली में। बिहार में विदेशी शराब व पिस्तौल के साथ बीएसएफ इंस्पेक्टर गिरफ्तार हुआ है। गुजरात के नशा मुक्ति केंद्र में युवक से है मानियत, देखिए। पाक ने माना यूएन में कश्मीर को मुख्य मुद्दा बनाने में नाकाम, देखिए पाकिस्तान लगा हुआ है अपने।
पाकिस्तान में आजकल बुरे दिन चल रहे हैं। भारत की मदद से 40 लाख बच्चों को किताबें मुहैया कराएगा श्रीलंका, हमारा पड़ोसी है। पाक जल नमरू मन्नार की खाड़ी आप लोग यहीं भारत और श्रीलंका के बीच देखने को मिलता है। हमारे सांस्कृतिक संबंध भी मिलते जुलते हैं। चिनफिंग के करीबी ली क्यांग बने चीन के प्रधानमंत्री। और देखिए आप लद्दाख हो, हिमाचल प्रदेश हो, उत्तराखंड हो, सिक्किम हो, अरुणाचल प्रदेश, पाँच राज्यों की हमारी सीमा लगती है। मैकमोहन रेखा आप देखते होंगे भारत और चाइना के बीच मानी जाती है, लेकिन चाइना इसे नहीं मानता है। व्यापार नीति और वार्ता सलाहकार समिति में दो भारतवंशियों की नियुक्ति हुई अमेरिका में। चलिए ये आप देखते हैं कि इनमें फ्लेक्स कंपनी की सीईओ रेवती अद्वितीय और प्राकृतिक संसाधन रक्षा परिषद की सीईओ है मनीष बापना शामिल हुए हैं। कोर्ट का जुर्माना भरने को मेरे पास पैसा नहीं है, नीरव कह रहे हैं। कहा कि एक लाख पचास हजार पाउंड से अधिक की राशि का जुर्माना चुकाने के लिए पैसा उधार लेना पड़ रहा है। ये आप देखिए नीरव मोदी यहाँ से भगोड़े है ना, हीरा व्यवसायी। ग्यारह हजार कर्मियों की छंटनी करेगा मेटा फेसबुक। वीजा बैकलॉग खत्म करने के लिए अमेरिका प्रतिनिधि सभा में बिल पास हुआ है। कानून का उद्देश्य उच्च कौशल आप्रवासन में देश आधारित भेदभाव को समाप्त करना है। रूस ने गोले बरसाए, यूक्रेन के चार नागरिक मारे गए। नेपाल के उपराष्ट्रपति पद के लिए चार उम्मीदवारों ने दाखिल किया नामांकन। और देखिए नेपाल की बात करें तो ये नेपाल है, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, सिक्किम, चार राज्यों की सीमा हमारी लग, किसकी? पाँच राज्यों की सीमा लगती है, सिक्किम भी है इसमें, ठीक है, पश्चिम बंगाल भी है। पाक के पूर्व चीफ जस्टिस का व्हाट्सअप हैक हुआ है, देख लीजिए। नया एयरफोर्स वन नीले और सफेद रंग में नजर आएगा। बांग्लादेश में अहमदियों के जलसे पर हमले में जमात ए इस्लामी का हाथ है। भूकंप, सुनामी, परमाणु आपदा की बरसी पर नमन। जापान में आप देखते हैं कि विनाशकारी भूकंप, सुनामी, परमाणु आपदा की को एक तरह से। अफगानिस्तान में पत्रकारों के कार्यक्रम में विस्फोट, एक मारा गया। IS ने पूर्वी कांगो में 35 से अधिक ईसाइयों को मार डाला। ये आप देखिए कि सब चल रहा है। अफगानिस्तान में वैसे भी तालिबानों का कब्जा हो चुका है और लद्दाख वाली सीमा लगती है हमारी, ठीक है। एक खेल का क्षेत्र है। अब अपने खेल को दोबारा पाकर गिल बने सुपरमैन। ये ऑस्ट्रेलिया के का, के विरुद्ध शतक लगाकर शुभम शुभमन ने मैच को भारत की वापसी कराई। मेजबान टीम अभी भी पारी के आधार पर एक सौ इक्यानवे रन पीछे है। बल्लेबाजी के लिए आसान नहीं थी पिच, गिल कह रहे हैं। स्केटिंग को छोड़कर कनिका आहूजा ने चुना था क्रिकेट। एक कैप शेफाली के तूफान में उड़े जॉइंट्स। ये आप देखिए इंडियन प्रीमियर लीग हो रहा है महिलाओं का आईपीएल। अमेरिका में हो सकते हैं अगले टी ट्वेंटी विश्व कप के सत्रह मैच। झाय रिचर्डसन आईपीएल की आगामी सत्य से बाहर हुए हैं, ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज हैं। ब्रिटिश सरकार ने ओलंपिक प्रायोजकों को लिखा पत्र। बेसबॉल प्रशंसकों ने बाल रंग और बनाया विश्व रिकॉर्ड। पूर्वी ओलंपिक चैंपियन पैट मैककॉर्मिक का डेथ हो गई है। दो बार ओलंपिक में तीन मीटर और दस मीटर के हाई हाईविंग स्पर्धाओं में स्वर्ण पदक जीतने वाले हैं। थॉमसन ने सित्सिपास को हराकर किया उलटफेर। ऑस्ट्रेलिया के जॉर्डन थॉमसन ने BNP Paribas open tennis tournament में।
स्नेहा सिंह बनी डब्ल्यू पी जी टी के पाँचवें चरण की विजेता। और डे, डेरेल मिशेल के शतक से न्यूजीलैंड की करारी वापसी। एशियन चैंपियनशिप में हिस्सा लेंगे तीस पहलवान हमारे। चलिए एक ओवरव्यू ले लिया करिएगा इनका। या आप देखेंगे कि मोटिवेशनल स्टोरी है आप लोगों के लिए, आप लोग भी इनसे प्रेरणा लिया करिएगा। ज़मीन से आसमान तक सुरक्षा की कमान महिलाओं के हाथों में है और चीन को चुनौती देगी गीता के हथियार और पिता की साइकिल ने दिखाई ऊँची उड़ान की मंजिल। एक आप लोग और बात बता दूँ आपको, एक कहानियाँ पढ़ा करिएगा कि आज के समय अगर कोई कहता है कि महिलाएँ कमज़ोर हैं, महिलाएँ ये नहीं कर सकती, वो नहीं कर सकती, सबसे बड़ा बेवकूफ़ है वो दुनिया का। और आज आप देखिए महिलाएँ हर क्षेत्र में अपना कर्तव्य दिखा पा रही हैं। गले में झूलते गोल्ड मेडल का वजन तानों से कहीं ज़्यादा है, ये हकीकत बात है। आप देखते हैं कि रतलाम की तेरहवीं राष्ट्रीय सीनियर महिला बॉडी बिल्डिंग चैंपियनशिप में महिला प्रतिभागियों द्वारा की गई मेहनत के जज्बे आप लोगों को देखने को मिल रहा है। उनमें से एक है स्वर्ण पदक जीतने वाली उत्तराखंड की इकतीस वर्षीय प्रतिभा थपलियाल, ठीक है। और आप देखेंगे कि ये माँ है दो बच्चों की, आप देखिए। तो मुझे लगता है कि ये सब जो आलोचना करने वाले होते हैं वो सब खत्म हो जाते हैं जब आप सफल हो जाते हैं। दादी ने निभाई पिता की भूमिका, जुड़वा भाई बने इंटरनेशनल शूटर, देख लीजिए। आधे से अधिक लोग चैट जीपीटी या इंसानी लिखावट में नहीं बता पाते हैं अंतर। ये आप देखते हैं कि आ रहा है ना, चैट जीपीटी की बात हो रही है, आप जो उससे कह देंगे वही कर देगा। एआई द्वारा तैयार सामग्रियों पर लिखी जाए चेतावनी। 1900 अमेरिकी शामिल थे जिन्हें निर्धारित करने के लिए कहा गया था कि मानव लेखन है या एआई। अस्सी दशमलव आठ प्रतिशत लोग चैट जीपीटी से परिचित थे और सामग्री स्वास्थ्य व प्रौद्योगिकी से जुड़े हुए थे। और आप देखेंगे अस्सी दशमलव पाँच प्रतिशत का मानना था कि कंपनियों को चेतावनी देनी चाहिए कि एआई का उपयोग किया गया है। और इकहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत लोगों ने कहा है कि एआई चैट के माध्यम से तैयार सामग्रियों का पर विश्वास करें। एक साइबर सुरक्षा शोधकर्ताओं ने फिशिंग हमलों, धोखाधड़ी के आने वाली लहरों की चेतावनी दी है। और कंपनी नॉर्टन ने नॉर्टन ने चेतावनी दी कि अपराधी पीड़ितों को लूटने के लिए चैट जीपीटी जैसे एआई टूल की ओर रुख कर सकते हैं। न्यूरो साइंटिस्ट के अनुसार चैट जीपीटी का उपयोग अनुभव के आधार पर होना चाहिए, एक खतरा बताए जा रहे हैं। और चैट जीपीटी एक एआई गूगल की तरह एक सर्च इंजन है जिसका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माध्यम से निर्माण किया गया है। और दरअसल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक प्रकार की चैट बॉट है और यह इंटरनेट के इतिहास का सबसे तेजी से पढ़ने वाला बढ़ने वाला एप्लीकेशन है जिसके अनुमानित तेरह मिलियन दैनिक उपयोगकर्ता है। चलिए ऐसे भी देखते रहा करिएगा, ये खबरें भी देखते रहा करिएगा और जनरल नॉलेज की जानकारी भी मिलती है। परीक्षा के लिए भी यहाँ बहुत सारे पॉइंट मिल जाते हैं। नमक कानून के विरुद्ध गांधी ने शुरू किया था दांडी मार्च, दंडी मार्च 1930 में। आज ही गांधी जी और उनके अनुयायियों ने अंग्रेजों के द्वारा बनाए गए नमक कानून को तोड़ने के लिए साबरमती आश्रम में से दांडी मार्च शुरू किया था। 25 दिन के बाद 6 अप्रैल को दांडी समुद्र तट पर पहुंचकर उन्होंने नमक कानून तोड़ा। इस मार्च ने मार्च ने सविनय अवज्ञा आंदोलन की नींव रखी थी। अमेरिका में पहली बार आवाज़ के साथ प्रदर्शित की गई थी फिल्म। 1923 में आज ही अमेरिका में पहली बार आविष्कारक डॉक्टर ली डी फॉरेस्ट ने आवाज़ के साथ मोशन पिक्चर फोनो फिल्म प्रदर्शित की थी। संवाद रहित से फिल्म में नर्तकियों को संगीत के साथ दिखाया गया था। संवाद के साथ पहली फिल्म द जेज सिंगर 1927 में रिलीज हुई थी। फाल्गुनी के गानों के बिना आज भी अधूरा लगता है गरबा। इंडिया क्वीन फाल्गुनी पाठक का जन्म उन्नीस सौ उनहत्तर में आज ही गुजरात के बड़ोदरा में हुआ था। संगीत का पहला प्रदर्शन 9 साल की उम्र में किया था। पिता की कड़ी नाराजगी के बावजूद गायन जारी रखा। उन्नीस सौ उनहत्तर में डांडिया समूह के साथ प्रदर्शन करना शुरू किया। उन्नीस सौ चौरानवे में अपना बैंड, बैंड थेया बनाया और उन्नीस सौ निन्यानवे में एल्बम याद पिया की आने लगे ने उन्हें लोकप्रियता के शिखर तक पहुंचाया। इसके अलावा फाल्गुनी ने अनगिनत पारंपरिक गुजराती गीतों में हिंदी गाने को शामिल कर गरबा संगीत को नया आकार दिया। एम्स के डॉक्टरों ने खोला नया बायोमार्कर, मरीजों के ब्लड या बोन मेरो के सैंपल में इसकी जांच से हो सकेगी कैंसर की पहचान। और 200 मरीजों के सैंपल पर जांच के परिणाम पचासी प्रतिशत सटीक पाए गए, जो मौजूदा जांच की तकनीकी से बेहतर है। चलिए, पूर्व प्रेमी पर बनाए गए शकीरा के गीतों ने 14 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़े। देखिए, सोने से पहले कमरे में अंधेरा गर्भवती महिलाओं के लिए लाभप्रद है, ध्यान रखा करिएगा, अनुसंधान में ये पाया है। नासा के हेलीकॉप्टर में ने मंगल ग्रह के सूर्यास्त को कैद किया है। चौकटे आकार के इंजेन्युइटी हेलीकॉप्टर ने अपनी 45वीं उड़ान के दौरान यह उपलब्धि हासिल की है। नासा अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी है, याद रखिएगा, और भारत की इसरो है। इसरो के बारे में आप लोग बताइएगा, नासा के बारे में मैं बता देता हूँ। इसरो के बारे में हम लोग बात करते रहते हैं ना कई बार। और नासा की अगर हम लोग बात करें तो अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी है। 29 जुलाई उन्नीस सौ अंठावन में इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर अगर आप लोग देखें तो वॉशिंगटन डीसी यूएसए में देखने को मिलेगा। माँ के व्यवहार का बच्चों के जीन के काम पर असर पड़ता है। माँ बच्चे का व्यवहार N R three C one gene में बदलाव को प्रभावित करता है। तटस्थ व्यवहार बच्चे के एपिजेनेटिक बदलाव को करता है प्रभावित। अध्ययन के निष्कर्ष को American journal of human biology में प्रकाशित किया गया है। ऑस्कर में नाटू नाटू पर नाचेगी लारेन गोटीलेव, ये आप देखते हैं अभी जो तिलफल आर मूवी आई हुई थी ना, उसी का गाना है। सोडियम की खपत कम करने के लक्ष्य से चूक रही है दुनिया। खाने में प्रयोग होने वाले साधारण नमक सोडियम का सबसे बड़ा स्रोत है। दस दशमलव आठ ग्राम रोजाना प्रति व्यक्ति नमक की खपत, जिसे पाँच ग्राम से कम करने की जरूरत है, और चालीस लाख सत्तर लाख जिंदगियां बचाई जा सकती हैं दो हज़ार तीस तक अगर सोडियम की खपत कम हो जाए तो। अजीब गरीब एक डॉलर के लिए बैंक लूटने पहुंचा चोर।
इंडोनेशिया का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी फटा। इंडोनेशिया में माउंट मेरापी ज्वालामुखी शनिवार को फिर से फट गया है। और सक्रिय यानी कि इसमें आता रहता है। और ज्वालामुखी को आप लोग पृथ्वी का एक तरह से सेफ्टी बॉल भी कहते हैं। अगर वो ना फटे तो आप देखिए पता नहीं क्या हो। तो अच्छी बात है, ये मूवियाँ उससे जुड़ी खबरें रहती हैं। पढ़ना है तो पढ़ लिया करिएगा, नहीं पढ़ना है तो छोड़ा करिएगा। और इस तरह से आप देखेंगे कि आज के न्यूज़पेपर की कहानी ख़त्म होती है और आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। आपके सामने साथ मेरी शुभकामनाएं हैं ही, और आप लोग अपनी राय ज़रूर दिया करिएगा, ठीक है। और सवाल हो मेरे लिए तो भेज सकते हैं। आज संडे है तो रात में नौ बजे हम लोग आकर लाइव आकर जुड़ते हैं। आपके पिछले सात दिनों के जो सवाल रहते हैं, जो लाइव आकर आप लोग सवाल पूछते हैं, उन सब के बारे में हम लोग बात करेंगे। आप लोग अपने सवाल ज़रूर भेजते रहिए और आप भी जुड़िएगा, ठीक है।